हेलो फ्रेंड्स, जब से रेलवे की तरफ से असिस्टेंट लोको पायलट की पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पदों की भर्ती अनाउंस की गई है, तब से लगातार इस पदों की संख्या को बढ़ाने की मांग की जा रही है। तो इस वीडियो में डिटेल डिस्कशन करेंगे कि इस बार की जो मांग की गई है वो कहां से की गई है और सारी जानकारी आपको डिटेल मालूम चल जाएगी। उससे पहले यदि अगर अभी तक आपने Umang Study यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की हर पल की अपडेट के लिए। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि रेलवे एग्जाम 2023 की जो बेस्ट बुक है वो आप लोगों के लिए चक्षु प्रकाशन की है। इस बुक को जब आप लोग परचेज करेंगे तो कुछ इस प्रकार का कंटेंट आप सभी स्टूडेंट्स को देखने को मिलेंगे। ये आपके सामने बुक का कंटेंट है फ्रेंड, जहाँ पे स्टार्टिंग में आप लोग को एग्जाम पैटर्न के बारे में बताया गया है। उसके बाद आप सभी स्टूडेंट को विषय सूची मिलेंगे। यहाँ पे सॉल्व पेपर है, फिर आप लोग का भाग वन में रीजनिंग है, भाग टू में आप लोग का जीके है, चैप्टर वाइज सभी सब्जेक्ट यहाँ पे मिल जाएंगे और भाग थ्री में यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट्स को मैथमेटिक्स मिलेगा। उसके अलावा इनका मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, जीके हो गया, इन सभी का चैप्टर वाइज सॉल्व क्वेश्चंस का भी बुक आता है। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में साथ ही कमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिलेगा, उसमें पे क्लिक करके आगे की प्रक्रिया को फॉलो करके आप आसानी से इन बुक्स को परचेज कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने के लिए हम लोग आ चुके हैं दैनिक भास्कर के द्वारा छापे गए खबर के ऊपर, जो कि आप लोगों का गंगापुर सिटी भास्कर छः फरवरी 2024 को छपी है, जिसका हेडलाइन आप सभी स्टूडेंट्स के सामने यहाँ पे देख सकते हैं। रेलवे भर्ती परीक्षा में प्रक्रियाधीन भर्तियों में पदों की संख्या बढ़ाने की मांग की। युवा बेरोजगार संघर्ष समिति ने निकाली रैली, एसडीएम से मांगों का ज्ञापन सौंपा। नगर संवाददाता गंगापुर सिटी। ओके, आइए पूरी खबर को देखते हैं। युवा बेरोजगार संघर्ष समिति के कार्यकर्ताओं ने रेलवे भर्ती परीक्षा में प्रक्रियाधीन भर्तियों में पदों की संख्या बढ़ाने की मांग की है। साथ ही मांगों को लेकर युवा बेरोजगार संघर्ष समिति के कार्यकर्ताओं ने सोमवार को उदयी मोड़ से कलेक्ट्रेट कार्यालय तक रैली निकाली। इसके बाद एसडीएम राधेश्याम मीना को प्रधानमंत्री के नाम ज्ञापन देकर रेलवे भर्ती परीक्षा में प्रक्रियाधीन भर्तियों में पदों की संख्या बढ़ाने की मांग की। युवा बेरोजगार संघर्ष समिति गंगापुर के बैनर तले दर्जनों कार्यकर्ता उदयी मोड़ तिराहे पर एकत्रित हुए। यहां से बैनर साथ में लेकर सभी कार्यकर्ता नारेबाजी करते हुए रैली के रूप में निकले। रैली उदयी मोड़ से पुरानी चुंगी, फव्वारा चौक, पुरानी अनाज मंडी, पंचायत समिति, कचहरी सर्कल होते हुए कलेक्ट्रेट कार्यालय पहुंची। समिति अध्यक्ष जवान सिंह मोहचा ने बताया कि हाल ही में निकाली गई विभिन्न भर्ती प्रक्रिया में पदों की संख्या बढ़ाने के लिए सोमवार को कार्यकर्ताओं ने रैली निकाली। इस संबंध में एसडीएम राधेश्याम मीना को प्रधानमंत्री के नाम ज्ञापन देकर रेलवे भर्ती में प्रक्रियाधीन पदों की संख्या को बढ़ाने की मांग की है। उन्होंने कहा कि वर्तमान में बेरोजगारों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। बेरोजगारों की भर्ती संख्या के अनुपात में ही भर्ती पदों की संख्या को बढ़ाया जाए ताकि बेरोजगारों को रोजगार मिल सके। इनमें ड्राइवर व तकनीकी सहायक के पदों में बढ़ोतरी करवाई जाए। इसके बाद सभी कार्यकर्ता रेलवे स्टेशन पहुंचे और यहां पर स्टेशन अधीक्षक को भी ज्ञापन देकर रेलवे में भर्ती पदों की संख्या को बढ़ाने की मांग की।
ये देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे कुछ तस्वीर भी जो है कि ऐड किया गया है। ये इन, ये लोग हाथ में एक पोस्टर भी लिए हुए हैं। यहाँ पे देखेंगे तो रैली निकालते युवा बेरोजगार समिति के पदाधिकारी। आप सभी स्टूडेंट्स की जानकारी के लिए बता देना चाहता हूं कि असिस्टेंट लोको पायलट की रेलवे की पाँच हज़ार छः सौ छियानवे पदों की ऑफिशियल नोटिफिकेशन अनाउंस की गई है। वहीं टेक्नीशियन के बारे में बताया गया है कि लगभग नौ हज़ार पदों की संख्या बहाली देखने को मिलेगी। अब देखने वाली बात होगी कि यहाँ पे जो चार कैटेगरी की वैकेंसी के बारे में बोला गया है, जिसमें एनटीपीसी का दो तरह का वैकेंसी है, जूनियर इंजीनियर है, पैरामेडिकल का तो कम ही आएगा और एमआई कैटेगरी का भी कम आएगा। मेन जो आप लोग का दो एनटीपीसी है, तीसरा जूनियर इंजीनियर है और चौथा आप लोग का लेवल वन है। इनमें पदों की संख्या क्या होती है, क्योंकि जिस हिसाब से एलपी और टेक्नीशियन के पदों की संख्या देखने को मिली है, एलपी का आप लोग का पाँच हज़ार छः सौ छियानवे है, टेक्नीशियन का आप लोग का लगभग नौ हज़ार के आसपास है। एलपी और टेक्नीशियन की भर्तियों को देखते हुए जनरली स्टूडेंट्स के मन में दो तरह का कन्फ्यूजन है कि या तो रेलवे हो सकता है कि एक एवरेज मेंटेन करने की कोशिश करेगी, क्योंकि पहली बार ये बदलाव देखने को मिल रहा है जहां पर रेलवे ने ये खुद से डिसीजन लिया है कि रेलवे के द्वारा जो है सो कि हर पाँच वर्ष में भर्तियों को ना करा करके हर वर्ष भर्तियां कराई कराई जाएगी। तो चूंकि पहली बार ये रूल इंप्लीमेंट हो रहा है तो रेलवे एक बीच का रास्ता निकालेगी और जो पहली बार जो भी भर्ती अनाउंस हो रही है तो ठीक ठाक संख्या में भर्ती देने का प्रयास करेगी। या फिर स्टूडेंट्स के द्वारा ये भी कयास लगा रहे जा रहे हैं, क्योंकि पहले ही जो आप लोग का जो भर्तियां हुई हैं, चाहे जेई की बात करते तो अठारह में, चाहे हम लोग एनटीपीसी की बात करते तो दो हज़ार उन्नीस में, उसी समय एक्चुअली इतनी ज़्यादा भर्तियाँ दी जा चुकी हैं कि 2024 में बहुत ज़्यादा संख्या में भर्तियां रेलवे के लिए दे पाना पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो ये तो स्टूडेंट्स के कयास हैं, इस बीच कुछ भी कह पाना बहुत मुश्किल होगा जब तक किसी प्रकार का कोई ऑफिशियल अपडेट नहीं आ जाता है। तो हम सबको रेलवे को ऑफिशियल अपडेट आने का इंतजार करना चाहिए और हमें उम्मीद ही नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है कि रेलवे ठीक ठाक संख्या में भर्तियों की अनाउंसमेंट करेगी। तो इस वीडियो के बारे में आपका क्या राय होगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।